जैस याराम, रादे रादे, जैसे कृष्ण, जैमाकाल, जैसी नंद्र, सभी मित्रों का एक वार बार में हार्दिक स्वागत करता हूँ, चर्चा करते हम यहाँ पर यह वीडियो में सिल्वर के बारे में क्या हो सकता है, गोल्ड की भी बात करेंगे, जैसे कि कल भी बात करी थी, लास्ट विक में भी बात करी थी कि अभी थोड़ा सा परेशान होने का समय है, मतलब ट्रेंड कुछ ऐसा है दोस्तों की यह हमें तंग करेगा, परेशान करेगा, जैसे कि कल भी समझाया था कि यह नीचे से उपर गया, फिर नीचे आया, फिर उप वापस उपर गया और उपर जाने के बाद नीचे आया तो यह उपर नीचे उपर नीचे का जो ट्रेंड इसको हम कहते साइडवेस ट्रेंड जो भी मार्केट के अंदर चल रहा है कल हमने एक लेवल चर्चा किया था दोस्तों और मार्केट में देखिए 242 के आज पास का हाई बनाया और फिर गिर गया एक हमने सपोर्ट भी चर्चा किया था 300 का 74,300 का सपोर्ट था तो मार्केट ने दोस्तों एक बखो भी ये भी सपोर्ट का भी उसने संदमान किया है 74,289 लग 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 तीन सो के आज पास गया और फिर वहाँ से बाउंस भी लिया अच्छा का सा तीन सो सभा तीन सो साड़े तीन सो पॉइंट का तो मार्केट में ऐसे ही सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो है वो बढ़िया काम करते हैं जब अगर आपको अच्छे सपोर्ट ढूनना आ जाए तो आप भी ऐसा काम कर सकते हो तो अभी कोई चेंज नहीं है दोस्तो कल वाला जो व्यू है क्योंकि मार्केट ने ना उपर की रेंज का ब्रेक आउट किया है ना नीचे की रेंज का ब्रेक आउट किया है थोड़ा सा एक चेंज है वो आपको यहाँ पर बताने की कोशिश कर रहा हूँ 75,300 जो है वह उसका उपर का हम resistance पकड के चलते हैं मान के चलते हैं और नीचे में जो है वह वह कलवाला लो 290 के आज़ पास जो है उसको हम एक support मान के चलते हैं तो market अभी यह वाली range में है और यह range का एक midpoint है, एक middle का दाइरा है, वो भी हम ध्यान में रख सकते हैं, उपर की side के लिए, वो level को जाता है 750 के आसपास, ठीके, तो अगर market जो है, वो 750 के उपर निकलने की कोशिश करें, तो उसकी range हो की 75,300 के आसपास, और 74,750 के नीचे range है, उसकी 74,300 के आसपास, अगर ये 300 के नीचे रुकने की कोशिश करें 2-3 गंटे, तो फिर वहाँ से थोड़ी से खराबी समस्या बढ़ सकती है, ऐसा मेरा मानना है, जब तक ये वाली range का नीचे की तरफ breakdown ना करें, तब तक थोड़ा सावधान रेने की जरूरत है, तब तक जो है, वो थोड़ा सा ये अमें कर सकता है, ऐसा आपने विकली वीडियो में भी चर्चा करी थी, तो अब आगे की बात कर लेता हूँ दोस्तों, और साथ में ये ट्रेडिंग रूल्स को बिल्कुल भी इग्नोर मत करना, वीडियो को पहुश करें के एक बार पढ़ लेना, मैं अभी आगे चलता हूँ, ले तो गोल्ड के अंदर जो है, उसमें भी विव अभी तो हम सेम रखते, 450 के आसपास, 425 का कल का एक हमारा रेजिस्टेंस था, तो मार्केट भी लगबग लगबग वही लेवल के आसपास आया, 439 फिर करेक्शन कर दिया, तो स्ट्रॉंग रेजिस्टेंस दोस्तों, कल इंट चर्चा करनी की कोशिश करते, विहपते में दो बार जो है, वो चर्चा करते, क्या देखने को शीखने को मिलता है, या पॉइंट देख सकते हो, मिट सूप, 678 कानियम, बीबी कानियम, 90% एक्कुरियसी ट्रेडिंग में हम जो है, वो प्रयास करते कि हम जो है, वो कर पाए, सही समय पर एंटरी कब करें, स्टॉप लास कैसे लगाए, कितना लगाए, एक्जिट कब करें, ये पूरी चीजे जो है, वो हमें तीन महीने तक वहाँ पर हम चर्चा करते, तो अगर आप जुड़ना चाहो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, तो ये हो लाइव क्लास का बाद, अब 450 का सीम रेजिस्टेंस रहेगा, कल वाला जो था हमारा वही, अभी सपोर्ट की चर्चा कर लेते हैं, तो सपोर्ट के लिए जो है, वो दोस्तों 800 का सपोर्ट जो हमने कल चर्चा किया था यही है, क्योंकि ये भी एक साइड़े स्ट्रेंड के अंदर है, तो वहाँ पर हमें ध्यान लखना है, अब बात कर लेता हूँ, डॉलर टम के हिसाब से तो डॉलर टम के हिसाब से कल जो है, वो थोड़ा सा इसने करेक्शन करने की कोशिश करी थी, और वो करेक्शन का अमारा लेवल था कुछ 53 के आसपास 24.53 वो लेवल कटा, ल वाला लो, अगर कल वाला लो कटता है, तब जाकरी अब यहाँ पर कोई नई गिरावट, नई करेक्शन की उमेदे बढ़ सकती है, तो वो अमें ध्यान रखना है, उपर की साइड के लिए अब लेवल चर्चा कर लेते हैं, तो अभी चल रहा है, 47 के आसपास, और उपर के लिए 2460 का लेवल हम ध्यान में रखेंगे, पहला 2460 के उपर चलता है, तो 24.9596 के उपर ध्यान रखेंगे, तो दो बड़े लेवल जो है, वो उपर की साइड में है, लेकिन अब जब तक यह 2432 का लेवल ना कटे, तब तक थोड़ा सावधान देना, वो लेवल अगर कटता है, तो बाइंग वाली पोजिशन में अलर्ट रहने की जरूरत होगी, क्योंकि फिर वो लेवल के नीचे करेक्शन और बढ़ सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है, अभी का चार्ट और मुढ मावल देखता है, बात कर लेता हूँ, डॉलर टम के उपर, गोल्ड के अंदर तो में डॉलर टम के इसाब से अगर देखने जाए दोस्तों, तो पहले सपोर्ट की चर्चा कर लेता हूँ, सपोर्ट रहेगा हमारा 2165 के आसपस, ठीक, अगर ये सपोर्ट ब्रेक करने की कोशिश करें, तो थोड़ा करेक्शन हो सकता है, कलम ने बात करी थी एक, रेजिस्टे के आसपस गया, लगबग लगबग 181 डॉलर की तेजी जो हुई है, जो कि ठीक माना जाएगा, अच्छा है, इंट्राडे के इसाब से कोई बुरी चीज नहीं है, लेकिन बड़ी तेजी जो है, वो दोस्तों मेरा मानना है, जब तक 2207 के उपर जाके रुकेगा, नहीं क्रो बड़ी करेक्शन जो है, वो 2165 के नीचे रुकने के बाद होने की उमीद है, ऐसा अभी मुड मावल चार्ट देखकर मुझे लग रहा है, अब बात कर लेता हूं मैं, एंजी के बारे में और फिर जो है, वो कुरूर के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं, तो एंजी के में दिन नहीं लग रही है अभी, तो 164 के उपर चलने देंगे हम, अगर 164 उपर काटता है, तभी कोई अच्छी तीजी है, नीचे में कोई सपोर्ट की चर्चा नहीं कर रहा है, क्योंकि नीचे में अभी थोड़ा टाइम पस कर रहा है, हमें खाली उपर का ओवर सोल ले, तो उपर का लेवल खाली हम ध्यान में रखेंगे, 164 के हिसाब से, अब बात कर लेता हूँ, क्रूड के बारे में, तो क्रूड जो है वो अभी चल रहा है दोस्तों, कल जो है वो ठिक थाक साइड़ वेजिक मोमेंट किया था, हमने एक सपोर्ट भी चड़ जाए गिया था, 6,755 अभी वही लेवल के आज पास चल रहा है, तो बहुत ही बढ़िया सपोर्ट है, उसका 6,750 का ये लेवल अगर काटता है, तो मेरा मानना ये लेवल के नीचे है, थोड़ी करेक्शन बढ़ा सकता है, करेक्शन के अंदर स्पीड पकड़ेगा, अगर ये 6,685 का लेवल जो है, वह ब्रेक करे तब, ठीक है, 6,685 ये वाला लेवल अगर ब्रेक करने की कोशिश करें, तो थोड़ा और स्पीड पकड़ सकता है, उपर में तेजी के लिए दोस्तों, अब हमें ध्यान में रखने की जरूर आते, 6,825 का लेवल, जब तक वह लेवल उपर के तरफ र बदने के लिए है, ये लेवलों के उपर आप ट्रेड करों से पहले, आप भी अपने साइड पर एक बार जरूर चेक कर लिजेगा, फिर आप अपना ट्रेडिंग का डिसीजन ले सकते हो, लाइव क्लास में जुड़ना चाहो, शिकना चाहो, लाइव मार्केट से दोस्तों तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वो लिंक ओपन करके आप शिक सकते हो, वीडियो में सभी दोस्त बने रहे हैं, इसके लिए सभी मित्रों का रदय से बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, मिलते हैं कल फिर से